क्या किसी ट्रांसजेंडर को पुलिसकर्मी बनाया जा सकता है? अगर हाँ, तो सरकार की ओर से इसे लेकर क्या नियम व कानून है? इस मामले पर क्या है हाईकोर्ट का रुख? वो कौन कौन से राज्य हैं जहां ट्रांसजेंडर को पुलिस बल में शामिल किया गया है? और आखिर में वो कौन सी स्थिति होती है जब किसी व्यक्ति को सेक्सुअल आइडेंटिटी को लेकर कंफ्यूजन रहती है? वीडियो का थंबनेल देखने के बाद जरूर आपके मन में भी कुछ इसी तरह के सवाल आए होंगे। तो चलिए आज कार्यक्रम में इन्हीं सवालों के जवाब जानते हैं। इसके लिए कार्यक्रम को जरा शुरुआत से शुरू करते हैं। साल 2021 में यह मामला चर्चा में था जब एमपी के निवाड़ी जिले में पदस्थ महिला पुलिस कांस्टेबल आरती यादव को मध्य प्रदेश शासन की ओर से लिंग परिवर्तन की अनुमति दी गई थी। वहीं अभी कुछ महीने पूर्व यानी अगस्त में ऐसा एक और मामला सामने आया जब राज्य के ही रतलाम जिले में पदस्थ महिला कांस्टेबल दीपिका कोठारी ने जेंडर आइडेंटिटी डिसऑर्डर की पुष्टि होने के बाद लिंग परिवर्तन कराया और वह पुरुष बन गई। डिसऑर्डर का ये पूरा मामला जुड़ा है जेंडर डिस्फोरिया से। ये क्या होता है, ये समझने से पहले हम ये जान लेते हैं कि आज इस पर चर्चा करने की वजह क्या है। पुलिस बल में ट्रांसजेंडर को भर्ती की अनुमति देते हुए मध्य प्रदेश सरकार ने इसकी पहल की थी। हालांकि कई राज्यों के पुलिस बल में ट्रांसजेंडर की भर्ती की कवायद भी की जा रही है। वहीं अब उत्तर प्रदेश सरकार भी इसकी शुरुआत कर सकती है। दरअसल हाल ही में प्रदेश पुलिस में तैनात दो महिला पुलिसकर्मियों ने अपने लिंग परिवर्तन के लिए डीजीपी मुख्यालय से अनुरोध किया था। इनमें से एक महिला आरक्षी ने हाईकोर्ट की शरण ली, जिसके बाद अदालत ने राज्य सरकार से इस बारे में नियमावली पर विचार करने और महिला आरक्षी के प्रतिवेदन को गुण दोष के आधार पर निस्तारित करने का आदेश दिया है। मामले पर सामने आए हाईकोर्ट के रुख के बाद अब जेंडर डिस्फोरिया शब्द पर भी चर्चा शुरू हो गई है। यहाँ सवाल ये है कि क्या जेंडर डिस्फोरिया की समस्या से ग्रसित लोगों को पुलिस बल में बने रहने के लिए अनुमति दी जा सकती है? फिलहाल यूपी पुलिस के अधिकारी मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र में सामने आए ऐसे प्रकरणों की जानकारी जुटा रहे हैं। जांच की ये प्रक्रिया पूरी होने के बाद ही किसी नतीजे पर पहुंचा जा सकेगा। पर अब यहाँ ये समझना जरूरी हो जाता है कि जेंडर डिस्फोरिया क्या होता है, इसके प्रमुख लक्षण क्या हैं और इस तरह के मामले पर हाईकोर्ट क्या कहती है। दरअसल जेंडर डिस्फोरिया एक ऐसी कंडीशन होती है जिसमें व्यक्ति अपने नेचुरल जेंडर को सही तरीके से महसूस नहीं कर पाता है। उसे अपनी सेक्सुअल आइडेंटिटी को लेकर कंफ्यूजन रहती है। उदाहरण के लिए किसी शख्स का बॉडी स्ट्रक्चर पुरुष का है, लेकिन वह खुद की सेक्सुअल आइडेंटिटी महिला के समान महसूस करता है। ये कंडीशन जेंडर डिस्फोरिया कहलाती है। इसके लक्षण बचपन से ही दिखाई देने शुरू हो सकते हैं। अब इसके लक्षण की बात करें तो सेक्सुअल आइडेंटिटी को बदलकर दूसरी सेक्सुअल आइडेंटिटी रखने की बेचैनी होना जेंडर डिस्फोरिया का प्रमुख लक्षण है। लड़के का लड़कियों की तरह या लड़की का लड़कों की तरह व्यवहार और हरकतें करना भी इसी का संकेत हो सकता है। महिला आरक्षी की याचिका पर इलाहाबाद हाईकोर्ट ने सुनवाई के बाद कहा था कि कभी-कभी ये परेशानी बेहद खतरनाक साबित हो सकती है। आधुनिक समाज में पहचान बदलने के अधिकार से वंचित किया जाना लिंग पहचान विकार सिंड्रोम कहलाएगा। ऐसा इंसान डिसऑर्डर, टेंशन, डिप्रेशन आदि से ग्रसित हो सकता है।
अब एक नजर डाल लेते हैं उन राज्यों पर जो पुलिस बल में ट्रांसजेंडर की भर्ती को अनुमति देते हैं। असल में पंजाब पुलिस में ट्रांसजेंडर भर्ती करने की कवायद शुरू हो चुकी है। वहीं पिछले एक साल में देश के कई अन्य राज्यों जैसे बिहार, पश्चिम बंगाल, ओडिशा, छत्तीसगढ़, महाराष्ट्र, कर्नाटक में भी ऐसे ट्रांसजेंडर को पुलिस बल में शामिल किया जा रहा है। कई राज्यों ने इसकी नियमावली भी बनाई है जिसमें ट्रांसजेंडर की भर्ती के नियमों का उल्लेख किया गया है। हालांकि ट्रांसजेंडर को नियुक्ति के बाद रिजर्व श्रेणी में रखा जा रहा है। तो आज इस कार्यक्रम में इतना ही। हम फिर मिलेंगे कुछ नई जानकारियों के साथ। तब तक के लिए आप देखते रहें और करते रहें Baten UP Ki.